नमस्कार प्रीमित्रों आपका फिर से एक बार हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है हथेली पर एक लॉंग रखकर बोल देना यह सब्द मित्रों कोई भी दो लोग जिनके मद्य या जिनके बीच रिष्टे खराब चलने हैं संबंद उनका खराब चल लहा है बात बात पे अनबन हो जाती है कोई नाराज है कोई और आपकी परवान करना छोड़ दी है और आप से दूर जा रहा है या किसी और के आकरषण में जा रहा है पती पतनी या प्रेमी प्रेम का हो एक बहुती सक्तिसाली उपाय है मित्रो आपको बता रहे हैं इस उपाय को अगर आप अपने तिस्ते को संबंद पूठी करने के लिए करते हैं तो यकीन मानिए यह उपाय आपको पहले से ज़्यादा मधू बना देगा जो आपका अपने से नाराज है चाहे इस्त्री हो य आपकी ओर रात दिन तरसेगा आपसे मिलने को और वो बेचैन होगा तडपेगा आपके बिना मित्रो एक लौंग को होने वाला यह सक्तिसाली उपाय मातर पांच घंटे की भीतर आपके अपने को आपके करीब ले आएगा उपाय को पूरे विश्वास वो यकीन के साथ करे और जिस दिन यह उपाय आप करेंगे तो आपको एक बात का विश्य ध्या रखना है कि उस दिन आपको लौंग नहीं खाना है आप लौंग से उपाय कर रहे हैं उस दिन आपको लौंग नहीं खाना है कई लोग चाय के मसाला का उपयोग करते हैं उनमें लौंग होती है इस बात का बिषिशच ध्यां रखें तो आए मित्रूट शुरू करते हैं। यह उपाय कि आपको अब क्या करना हैं। उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं। राथा चार बजे से लेकर 4 बजे की पहले उपाय कर लेना चाहिए। यानि सुबह चार बजे की बाद यह उपाय आप कभी भी कर सकते हैं और साम को चार बजे से पहले इसके मद्ध ही इस उपाय को आपको करना है बहुत छोटा सा उपाय है इसके या इसको करने में पांच मिनट से अधिक का समय नहीं लगेगा आप उष्णान कर लेना है या अपने हाथ पैर को अच्छे से धो कर एक जगा बैढ जाईए जहां आप बैठेंगे कोई भी आसान कपड़ा बिछा है जैसे कि बताया गया है लॉंग लेना है लॉंग तूटी हुई नहीं होनी चाहिए अखंड लॉंग होना चाहिए अब आप पालती मार कर चौकडी मार कर बैठेंगे हैं आपको लॉंग को सीधे हाथ की हथेली के बीचों बीच रख देना है जैसा कि बीडियो में दिखाया गया है लॉंग को आपने रखा दिशा की चिंता न करें लॉंग आप चाहिए जैसे भी रख सकते हैं अब आपको अपनी उल्टा हाथ की तरजनी अंगली यानिकी इंडेक्स फिंगर को इस लॉंग पर कहीं भी छुवा देनी है या आप उसके उपर रख अंगली रख सकते हैं उसके बाद उस व्यक्ति को आखे बंद करके इस्मरण करें जिसके लिए आप यह उपाय कर रहे हैं चाहे पुरुसो या इस्त्री हो कोई भी हो चोटे से इस मंत्र का उच्चारण करें ओम ए अमुक वसे वसे ओम ए अमुक वसे वसे अमुक के अस्त्राण पर उस व्यक्ति का पहला नाम ले यानि की फर्ष्ट नील इस मंत्र को आप कोई ग्यारा बार बोलना है अंगली आपने जो अपनी तरजनी अंगली लगाई है उसे हटाना नहीं है जबकि आपने यह मंत्र बोल दिया है आपको वह अंगली हटा लेना है और लौं को उठा ले अपने उस स्थान से खड़े हो जाना है कोई एक छोटा सा चुकड़ा ले अकबार का उसमें उसे रख कर पुड़िया बना ले और इसे अपने नीजी स्थान पर जहां किसी का ताग धाग जाग ना हो आलमारी हो बैग हो वहां पर रख दे अब आपको उसे देखना नहीं है आज का दिन उसके अगले दिन और उसके अगले दिन तीन दिन तक यानि तीन रात में आपके पास रहेगा और आपने क्या करना है सोने से पहले तीन रात आज की रात जब आपने उपाय किया अगली रात और उससे अगली रात तिनों रात को सोते समय बिस्तर पर कहीं भी बैठ जाएं और इस मंत्र का आखे बंद करके जाब करें इसी प्रकार से 11-11 बार उचारड करें लौंग नहीं लेना है उसे देखना भी नहीं है केवल आख बंद करके उचारड करना है किसी भी अवस्था में पालती मार कर बैठे और मंत्र बोलें इसके बाद आपको क्या करना है जब तीन राते पुरी हो गई उसकी अगली सुबर उसे घर से बाहर ले जाना है या अपनी छट पर अगर आपके यहां छट पर जाना आसान है तो वहां पर आप रख दें कई लोगों के यहां फ्लैट्स होते हैं तो छट पर जाना थोड़ा मुश्किल होता है तो ओ घर के बाहर जाकर किसी भी पौधे पर अगर आपकी उस गमले में डाल देना है और यह आपने कार्य कर लिया तो मित्रू अब आप स्वेम दिखेंगे कि पांच घंटे की भीतर यह उपाय आपके लिए कार्य करेगा और यह उपाय आपका अपना मंचाहा यार वापस लाएगा आपके करीब लाएगा हम आग्या मित्रू आप अपना ख्यार रखी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार मित्रू